Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to our channel. Hope you all are good at your home and doing great. आज जो है हम लोग टेंथ स्टैंडर्ड का हिस्ट्री का जो एट्थ चैप्टर है तारीख और सॉरी Tourism & History जो सियाहत और तारीख है उसके क्वेश्चन आंसर्स देखने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं। पेज 58 पर आपकी टेक्स्ट बुक में जो है इसके क्वेश्चन आंसर्स दिए गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, ज़ैल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयान को मुकम्मल कीजिए। इसमें पहली खाना पूरी है, कुक ने डैश बेचने की एजेंसी का कारोबार शुरू किया। थॉमस कुक ने जो है हम जानते हैं सियाहत की टिकटें बेचने का कारोबार जो है शुरू किया था। सेकेंड है, महाबलेश्वर के करीब भिलार नामी गांव डैश के लिए मशहूर है। तो ये जो गांव है वो है किताबों के लिए मशहूर। अब है दर्ज ज़ैल में से गलत जोड़ी दुरुस्त करके दोबारा लिखिए। तो आपको दुरुस्त नहीं करनी है new paper new paper pattern के हिसाब से, बट आपको जो है आइडेंटिफाई करना है गलत जोड़ी। तो माथेरान सर्द आबो हवा का मकाम है, ये सही है। देखिए मैंने आपको कहा था एक्सप्लेनेशन की वीडियो में कि आपको जो है एंड में एक सेक्शन दिया गया है जिसमें सिर्फ महाराष्ट्र के इलाकों के बारे में बताया है, उसी में से जो है गलत जोड़ी अक्सर पूछी जाती है और बच्चे अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं, तो वो जो है पार्ट बिल्कुल स्किप मत करिए। माथेरान सर्द आबो हवा का मकाम है। ताड़ोबा जो है वो है मामन यानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वो गुफा नहीं है, तो ये जोड़ी जो है गलत होगी। कोल्हापुर मंदिर और अजंता आलमी विरसे का मकाम है। नेक्स्ट है, दिए हुए बयानात की वजूहात के साथ वजाहत कीजिए, यानी वजूहात लिखनी है। दौरे हाजिर में गैर मुल्की सफ़र की शरह शरह में, यानी कि जो इंटरनेशनल Tourism है, इंटरनेशनल जो सफ़र है उसमें जो है उसके रेट में इजाफ़ा हुआ है। तो इसका आंसर जो है पेज नंबर 53 पर रेड कलर से हम चलते हैं वहाँ। पेज 53 पर आपको एक साइड हेडिंग मिलेगी, बैनुल अक़वामी सियाहत। तो वो जो है पूरा पैराग्राफ होगा। इस पैराग्राफ में जो आपको बताया गया है कि जो ट्रांसपोर्टेशन है उसमें जो है तरक्की होने की वजह से भी जो है और अलग अलग जो है आला तालीम, तफरी मकामात की सैर, मीटिंग्स, कॉन्फ्रेंस वगैरह की वजह से भी जो है इंटरनेशनल Tourism जो है वो बढ़ गया है। तो ये पूरा पैराग्राफ जो है वो आपकी वजूहात का आंसर होगा। नेक्स्ट है, अपने कुदरती और तहजीबी विरसे का तहफ़्फ़ुज़ हमें खुद करना चाहिए। तो इसका आंसर जो है पेज नंबर 55 पर है। पेज 55 पर आप आएंगे तो आपको साइड हेडिंग मिलेगी आठ अशारिया चार, तारीखी मकामात की निगहदाश्त और तहफ़्फ़ुज़। तो इसकी सेकेंड लाइन से हमारा आंसर शुरू होगा। हमारे मुल्क भारत में कदीम अहद वस्ता और दौर हाजिर के तारीखी मकामात का विरसा मौजूद है, उसी के साथ कुदरती विरसा भी हमें हासिल है। इसमें जो है कुदरती विरसा और इंसानों का तैयार करदा तहजीबी विरसा शामिल है। दुनिया भर में मशहूर और मारूफ कुछ अहम मकामात भारत में वाक़ हैं। इन मकामात में ताजमहल और जंतर मंतर रसदगाह के साथ महाराष्ट्र के अजंता एलोरा, घारापुरी के गार, छत्रपति शिवाजी रेलवे टर्मिनस, मगरबी घाट में कांस की सतह मुर्तफ़ा वगैरह शामिल है। ये आंसर जो है पेज नंबर 56 पर कंटिन्यू है। दुनिया भर के सियाह आलमी विरसे के हामिल मकामात की सैर की ख्वाहिश अपने दिल में रखते हैं। आलमी विरसे के मकामात देखने के लिए हज़ारों गैर मुल्की मुल्क में आते हैं। इतना लिखने के बाद जो है आप लोग सवाल में से ऐड करेंगे, इसलिए जो है हमें अपने तारीखी और कुदरती अपने कुदरती और तहजीबी विरसों का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए।
अब है नोट लिखिए, तो पहली नोट है हमारी सियाहों की रिवायत और सेकंड है मार्को पोलो, दोनों भी जो है पेज नंबर 52 पर ही है। सबसे पहले पेज नंबर 52 पर सियाहों की रिवायत जो पहली नोट है उसका आंसर देखते हैं। तो इसमें जो है आपको आ, सबसे पहले सियाहत की डेफिनेशन लिखनी है। तो यहाँ पे डेफिनेशन नीचे है, किसी खास मकसद के तहत किसी दूर दराज के मकाम की सैर के लिए इख्तियार किए गए सफ़र को सियाहत कहते हैं। उसके बाद जो है पेज नंबर 52 पर ही आप क्या आप जानते हैं कि ऊपर का एक पैराग्राफ है वो जो है आप लोग लिखेंगे, मतलब पहले डेफिनेशन लिखेंगे उसके बाद ये पैराग्राफ लिखेंगे। अपने मुल्क में सियाहत की रिवायत कदीम ज़माने से मौजूद है। मजहबी मकामात की सैर, मेलों की सैर, हुसूल इल्म के लिए दूर दराज इलाकों का सफ़र, तिजारती सफ़र वगैरह के ज़िम्मन में पहले ज़माने में लोग सियाहत पर निकलते थे। मुख्तसरन ये कि इंसान को कदीम ज़माने से ही सफ़र करना पसंद है। एक बात याद रखें, आप किसी भी किस्म का आंसर लिख रहे हो, मुफस्सिल के अलावा आप किसी भी किस्म का आंसर लिख रहे हो, आपको उसको पॉइंट्स में ही लिखना है, क्योंकि मार्क्स जो है वो पॉइंट्स पर दिए जाते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि छोटे छोटे पॉइंट्स बना रहे हैं बिल्कुल, लेकिन आप लोग जो है जिस हद तक हो सके पॉइंट्स में लिखने की कोशिश करें। और मुफस्सिल जवाब आप जब लिख रहे हैं तो अगर आप आपको अगर किसी इस्म किस्म का सवाल है तो उसमें जो आपको इंट्रोडक्शन देना होता है तो वो इंट्रोडक्शन आप लोग जो है चाहे वो आपको दो तीन चार पाँच जितने भी लाइन का इंट्रोडक्शन हो वो पैराग्राफ में लिखिए, उसके बाद जो है आप लोग पॉइंट्स बनाकर लिखिए। सेकंड नोट हमारी है मार्को पोलो। तो देखिए पेज नंबर 52 पर ही आपको ऑरेंज कलर का एक बॉक्स दिखेगा, उसमें साइड हेडिंग है मार्को पोलो। तो मार्को पोलो के मुतालिक जो यहाँ पे पाँच छः लाइन में आपको दिया गया है वो आपको लिखना है। नेक्स्ट है ज़राई सियाहत यानी जो एग्रो Tourism है, तो इसका आंसर जो है पेज नंबर 54 पर है। पेज 54 पर आपको ऊपर साइड हेडिंग मिलेगी ज़राई सियाहत, इसका पूरा जो पैराग्राफ है वो आपको लिखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्ज ज़ैल सवालों के 25 तक 30 अल्फाज में जवाब लिखिए, यानी मुख्तसर जवाबात। सबसे पहला है सियाहत की तरक्की के लिए कौन सी तदाबीर ज़रूरी है, इसका आंसर है पेज नंबर 55 पर। पेज 55 पर आपको ऊपर हेडिंग मिलेगी सियाहत का फ़रोग, उसमें जो है देखिए ग्रीन बॉक्स के नीचे की जो जो पैराग्राफ्स है उसमें हमारा आंसर है। शुरू करेंगे हम सियाहों की नकलो हमल और तहफ़्फ़ुज़, सफ़र की सहूलियात, मेयारी क़याम गाहों का इंतज़ाम, सफ़र में तहारत खानों की सहूलियात वगैरह को सियाहत में तरजीह देना ज़रूरी है। माजूर सियाहों की ज़रूरियात पर भी खुसूसी तवज्जो देना की ज़रूरत होती है। उसके बाद आप ये एक लाइन स्किप कर देंगे। फिर तारीख़ी इमारतों को ख़राब करने से बचना, दीवारों पर इबारत लिखना या दरख्तों पर कुंदाकारी करना, पुरानी इमारतों को भड़कदार रंगों से रंगना, शहर की जगह सहूलतों का फुकदान होना जैसी सॉरी फुकदान होना जैस जिससे गंदगी बढ़ती है वगैरह उमूर से बचना ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सियाहत के कारोबार से मकामी रोज़गार में किस तरह इजाफ़ा होता है। ये वाला क्वेश्चन जो है आपको एक मुफस्सिल में भी पूछा गया है कि सियाहत के शोबे में जो रोज़गार के मौके वो किस तरह दस्तयाब है। तो पेज नंबर 56 पर इसका आंसर है। अब आपके मार्क्स पर डिपेंड है, अगर आपको ये तीन मार्क्स में पूछ रहा है, दो मार्क्स में पूछ रहा है तो आप लोग कम चीज़ें लिखिए, और अगर यही सवाल आपको चार मार्क्स के लिए पूछता है तो आपको पूरा जो है एलाबरेट इलेबोरेट करके एक्सप्लेन करके लिखना है।
फ़िलहाल मुख्तसर का जो ये जवाब है, ये आप पिंक कलर के डॉट से इंडिकेट है, देखिए। पेज नंबर 56 पर आप आएंगे तो आपको जो है सियाहत और मुसाफिर नवाजी शोबे में रोज़गार के मौके हेडिंग मिलेगी। उसके सेकेंड पैराग्राफ में सियाहत की वजह से बहुत सारे लोगों को रोज़गार के मौके पैदा होते हैं, यहाँ से लेकर आमदनी का ज़रिया बना रहता है। इतना लिखने के बाद जो है आप लोग उसी पेज पर ये ग्रीन बॉक्स के ऊपर एक पैराग्राफ है, वहाँ पर जो है आपको लास्ट में तीन लाइन मिलेगी। मसलन मकामी खाने, दस्तकारी की अशिया वगैरह सियाह बड़ी दिलचस्पी से ख़रीदते हैं, जिसकी वजह से मकामी रोज़गार में इजाफ़ा होता है। तो ये जो है आपका आंसर कंप्लीट हो गया। थर्ड क्वेश्चन है, सियाहत के नुक्ते नज़र से आप अपने अतराफ़ के माहौल को किस तरह फ़रोग़ देंगे? तो पेज नंबर फिफ्टी फाइव पर इसका आंसर है। इसका आंसर भी वही जो आप लोगों ने सियाहत का फ़रोग हेडिंग के नीचे देखिए, ग्रीन बॉक्स के नीचे जो लगाए थे, आंसर जो है यहाँ सियाहों की नकलो हमल से यहाँ से लेकर उमूर से बचना ज़रूरी इतना रहेगा। प्लस आप लोग जो है यहाँ पर ग्रीन बॉक्स के नीचे जो लास्ट पैराग्राफ है, बैनुल अक़वामी अहमियत के हामिल ज़बानों मालूमाती किताबें, ये भी जो है आप लोग पूरा लिखेंगे। अगर ये आपको कम मार्क्स के लिए आता है तो आप लोग ये जो फर्स्ट पैराग्राफ है वो स्किप कर सकते हैं। नेक्स्ट है, एक आपको वेब खाका दिया है, महाराष्ट्र के आलमी विरसे में शामिल सियाहती मकामात। इसमें जो यूनेस्को की तरफ से जो हेरिटेज की लिस्ट जारी की गई थी उसमें जो महाराष्ट्र के मकामात है वो, तो यहाँ मैंने इंग्लिश में लिखी हूँ बट आप लोग जो है उर्दू में लिखिएगा। पहला है गार, तो अजंता, एलोरा और एलिफेंटा गार जो है घारापुरी के गार, वो हमारे महाराष्ट्र के आलमी विरसे में शामिल है। रेलवे स्टेशन में सी एस टी स्टेशन यानी छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस जो है वी टी स्टेशन भी जिसे कहा जाता है, लेकिन सी एस टी जो है उसका अप्रूव्ड नेम है तो आप लोग वो यूज़ करिए। मामन में Tadoba wild life sanctuary, Tadoba का जो मामन है वो महाराष्ट्र में मौजूद है। और कुदरती विरसे में कास की सतह मुर्तफ़ा जो है वो महाराष्ट्र में आती है। नेक्स्ट देखते हैं दर्जल मुफस्सिल जवाब लिखिए। पहला है सियाहत से मुतालिक पेशेवराना शोबों की वजाहत कीजिए, जिसमें मैंने आपको कहा था कि आंसर रिपीट हुआ है। पेज नंबर 56 पर चलते हैं, इसका मुफस्सिल आंसर देखते हैं। साइड हेडिंग मिलेगी आपको आठ अशारिया पाँच, सियाहत में जो है शोबे में रोज़गार के मौके। सबसे पहले आप सियाहत की डेफिनेशन लिखेंगे, उसके बाद जो है हम फर्स्ट पैराग्राफ से स्टार्ट करेंगे। सियाहत सबसे ज़्यादा रोज़गार के मौके फराहम करने वाली सनत हो सकती है। अगर हम पेशा वराना नुक्ता नज़र से उसकी तरफ तवज्जो देते हैं, एक मुस्तकिल रोज़गार है, शोबे में इख्तराए तजुर्बात करने के वाफिर मौके मौजूद है। इतना लिखने के बाद जो नीचे आप लोग जो है चार लाइन स्किप करेंगे, फिर आपको लाइन मिलेगी सफ़र खर्च, होटल में क़याम दाम, गाइड की मदद लेना, अखबारात, हवाला जाती वसाइल ख़रीदना, यादगार के तौर पर मकामी अशिया ख़रीदना वगैरह। सियाह अपने घर लौटने तक इन सब तरीक़ों से मुल्क की आमदनी का ज़रिया बनता रहता है। इसके बाद जो है पेज नंबर उसी पेज पर जो है ग्रीन बॉक्स के ऊपर एक पैराग्राफ है, वहाँ पर से आप लोग जो है लाइन लेंगे। दस्तकारी और घरेलू सनत को फ़रोग़ हासिल होता है, यहाँ तैयार करदा अशिया की ख़रीदो फ़रोख्त में इजाफ़ा होता है। मसलन मकामी खाने, दस्तकारी के अशिया वगैरह सियाह बड़ी दिलचस्पी से ख़रीदते हैं, जिसकी वजह से मकामी रोज़गार में इजाफ़ा होता है। ये पूरा आंसर जो है देखिए ब्लू कलर के डॉट से इंडिकेट था, तो ये आपको क्लियर हो जाएगा। अगर आपको ये मुफस्सिल में पूछा तो ही आप इतना बड़ा लिखिए, अदरवाइज़ अगर दो या तीन मार्क्स के लिए तो इतना बड़ा लिखने की ज़रूरत नहीं है।
अब लास्ट क्वेश्चन हमारा है, सियाहत की कोई तीन किस्मों की वजाहत कीजिए। तो देखिए, आपको यहाँ पर पूरी छूट दी गई है, आपको सिर्फ कोई तीन ही एक्सप्लेन करना है, आपकी टेक्स्ट बुक में आठ अलग अलग किस्में दी गई है। लेकिन इसका आंसर आप लिखेंगे कैसे? सबसे पहले जो है आपको सियाहत की देनी है डेफिनेशन, उसके बाद आप लोगों को कुछ इस तरह लिखना है कि सियाहत में जो है, सियाहत की कई किस्में होती है, जैसे तिब्बी सियाहत, तारीख़ी सियाहत, तारीख़ी सियाहत, जुग़राफ़िया सियाहत, इत्तफ़ाक़ी, ज़रई और जो भी है आपको याद होगा वो। और फिर उसके बाद जो है आप लोग अपनी जो भी आपको तीन इजी लगती है वो आप सेलेक्ट करेंगे और नंबर वन, जैसे अगर ज़रई सियाहत है तो नंबर वन ज़रई सियाहत, फिर उसके बारे में लिखे पॉइंट्स बनाकर, फिर नंबर टू तिब्बी सियाहत उसके बारे में लिखे। तो पेज नंबर फिफ्टी फोर पर आप देखेंगे अगर तो इस पेज पर पेज नंबर 54 पर आपको सारी ऑलमोस्ट टाइप दी हुई है। जुग्राफिया सियाहत है, यहाँ ज़रई सियाहत है, खेल सियाहत है, इत्तेफाकी सियाहत है, तिब्बी सियाहत है, सियाहत है और ऊपर भी जो आपको पेज नंबर 53 पर तारीख़ी सियाहत वगैरह मिल जाएगी। तो जो भी आपको जो है जैसा भी अपने आप में कंफर्टेबल लगता है, आप लोग जो इजीली एक्सप्लेन कर सकते हैं वो आप लोग सेलेक्ट करके लिख लीजिए। So that's it for today. उम्मीद है कि ये आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे कमेंट करिए। Like, comment, share and subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye bye.